Hello Students, आज हम लोग CLASS 5 SCIENCE की वीडियो लेक्चर देखेंगे जिसमें हम लोग रिवीजन करेंगे PT-1 के लिए, periodic test-1, जिसमें हम लोग वेरी Important Question, जो बहुत ही Important Question है उसको देखेंगे। आपकी एग्जाम जो है वो गूगल फॉर्म से ली जाएगी और उसका पैटर्न भी बिल्कुल इसी तरह से रहेगा जैसा मैं इस वीडियो में ली हूँ। अगर ये वीडियो आप पूरी तरह से देख लेते हैं तो आपका एक भी क्वेश्चन कहीं नहीं जाएगा। तो आइए स्टार्ट करते हैं। अगर आपको इसका आंसर आता होगा तो आप कमेंट कीजिएगा और नहीं आता होगा तो आंसर तो मैं बता ही रही हूँ। Plant do not need oxygen, they only need carbon dioxide. Plant को ऑक्सीजन की जरूरत नहीं होती है, सिर्फ इसे कार्बन डाइऑक्साइड की जरूरत होती है। क्या ये सही है या गलत है? अगर सही है तो ट्रू और अगर गलत है तो फॉल्स पे क्लिक कीजिएगा। इसका आंसर होगा false. Sweet potato and carrot are root that store food. Sweet potato और कैरोट जो होते हैं वो रूट्स होते हैं जो कि फूड को स्टोर करते हैं। ये क्या है? बिल्कुल ट्रू है। Next, non living things reproduce. सही क्या होगा? ट्रू होगा या फॉल्स होगा? नॉन लिविंग थिंग्स रिप्रोड्यूस करते हैं? नहीं, बिल्कुल नहीं करते हैं। तो ये क्या होगा इसका आंसर? ये फॉल्स होगा। Scales are found in, scales किसमें प्रेजेंट होते हैं? कैमल में या फिश में? तो मैंने आपको वीडियो में बताया है फिश वाले वीडियो में कि फिश में स्केल्स प्रेजेंट होते हैं। देख लिए है तो अच्छी बात है, नहीं तो प्लेलिस्ट में जा करके आप फिश टॉपिक को अच्छे से समझ लीजिए, जिससे आपको पता चल जाएगा कि स्केल्स क्या होते हैं। Next question number 5, bacteria and fungi are known as decomposer. क्या ये सही है या गलत है? ये बिल्कुल सही है। बैक्टीरिया और फंगी जो होते हैं वो डिकम्पोजर के ग्रुप में आते हैं। Next question number 6, plant can not grow if there is no soil. Plant grow नहीं करेंगे अगर उनके पास में सॉइल नहीं होगा। क्या ये सही है? बिल्कुल सही है, बिना सॉइल के प्लांट ग्रो नहीं करेगा, true. Question number 7, the seed leaves inside the seed are called cotyledons. क्या बोलते हैं उसको? Cotyledons. Bacteria and fungi are known as, bacteria और फंगी को क्या जानते हैं हम लोग? कार्निवोर्स या decomposer? Decomposer. Question number 9, non perishable crops can be stored for a long time. जो नॉन पेरिसेबल क्रॉप्स होते हैं उनको लंबे समय के लिए स्टोर किया जाता है या नहीं? ट्रू है या फॉल्स है? आपको पता है अगर नॉन पेरिसेबल क्रॉप्स किसको बोलते हैं तो आप इसका आंसर आसानी से दे पाओगे, और नहीं पता है तो आप एग्रीकल्चर वाला वीडियो जो है उसको प्लेलिस्ट में जाकर के देखिए, उसमें आपको नॉन पेरिसेबल अच्छे से क्लियर हो जाएगा। तो नॉन पेरिसेबल क्रॉप जो होते हैं उनको लंबे समय के लिए रखा जाता है, ये बिल्कुल सही है, true. Fungi and bacteria feed on dead bodies. Fungi और बैक्टीरिया जो होते हैं वो डेड बॉडीज को खाते हैं, सही है, बिल्कुल सही है।
Only living things that make their own food, सिर्फ लिविंग थिंग्स जो होता है वो अपना खाना बनाता है। वो कौन सा लिविंग थिंग्स है, प्लांट है या फिर एनिमल है? तो क्या है स्टूडेंट्स, प्लांट्स। और एनिमल्स क्या करते हैं, वो प्लांट्स पे और अदर एनिमल्स पे डिपेंड रहते हैं अपने फूड के लिए। Question number 12, substances which make soil fertile for the plant. वो सबस्टांस जो कि मिट्टी को, सॉइल को फर्टाइल करता है प्लांट्स के लिए, वो क्या है, लिविंग थिंग्स है या फिर डेड प्लांट एंड एनिमल्स है? तो डेड प्लांट एंड एनिमल्स है। स्टूडेंट्स, अगर ये वीडियो को आप अच्छी तरह से देख लेते हो, कॉपी में नोट डाउन कर लेते हो और लर्न कर लेते हो, तो आपको आपके periodic test में 20 आउट ऑफ 20 लाने से कोई भी नहीं रोक सकता है। Next question, question number 13। Question number 13, fish reproduce by laying. Fish कैसे रिप्रोड्यूस करते हैं, बेबी देते हैं या फिर एग देते हैं? क्या देते हैं? तो एग देते हैं ma'am. Both lives on land and in water. कौन से एनिमल है जो कि वाटर में भी रहते हैं और धरती पर भी रहते हैं? तो amphibians. All mammals and human beings breathe through, जितने भी मैमल्स और ह्यूमन बींग्स होते हैं वो कहाँ से ब्रीथ करते हैं? Lungs. Lungs is the right answer. Next question number 16, the study of living things in their natural surrounding is called ecology. जो स्टडी है हम लोगों के आसपास के नेचुरल सराउंडिंग की, उसको हम लोग इकोलॉजी बोलते हैं। ऑल एनिमल्स आर, जितने भी एनिमल्स है वो क्या है, कंज्यूमर है और प्रोड्यूसर है। क्या है? तो जितने भी एनिमल्स है वो कंज्यूमर है। Next question, question number 8, things reproduce. कौन से थिंग्स जो होते हैं वो रिप्रोड्यूस करते हैं, नॉन लिविंग थिंग्स और living things. Right answer is living things. The seed leaves inside the seed are called, जो सीड लीव्स होते हैं सीड के अंदर में उसको क्या बोलते हैं, उसको बोलते हैं cotyledons. Question number 20, insects breathe with the help of, insects अपने स्पाइरिकल्स के हेल्प से ब्रीथ करते हैं। A frog breathe through its lungs and partly through its, एक जो फ्रॉग होता है वो कभी-कभी अपने लंग्स से ब्रीदिंग करता है और कभी-कभी अपने स्किन से। Next question, question number 22, plant need this to prepare food. Plant जो होते हैं उनको जरूरत होती है अपने भोजन बनाने के लिए, किन चीजों की जरूरत होती है? Carbon dioxide, water and sunlight, oxygen from the air या फिर ऑल ऑफ दीज। तो right answer is all of these. इन सभी की जरूरत होती है प्लांट को अपने भोजन को बनाने में। आई होप स्टूडेंट्स आपको ये बहुत अच्छे से समझ में आया होगा। अगर आप ये अच्छी तरह से याद कर लेते हैं तो आपको आपके periodic test में 20 आउट ऑफ 20 लाने से कोई भी नहीं रोक सकता है। हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आप हमसे जुड़े रहें और आपके क्लास के सारे वीडियोज आपको आसानी से मिल जाए। Thank you so much.